दोस्तों, हमारे कुछ व्यूवर्स ने हमसे पूछा है कि अगर हम credit card का या फिर पर्सनल लोन का सेटलमेंट करवाते हैं तो हम कैसे पता करेंगे कि हमारा Settlement letter असली है या फर्जी है। इसी के बारे में आज हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि आप Settlement letter को कैसे पहचानेंगे कि ये सही है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, किसी भी तरह का लोन या credit card का ड्यू लंबे समय तक पेमेंट ना करने पर एनबीएफसी कंपनी या बैंक के तरफ से एक सेटलमेंट का ऑफर दिया जाता है और अगर सेटलमेंट के लिए कस्टमर एग्री हो जाता है तो उसे एक Settlement letter दिया जाता है। अब वो जो Settlement letter कई बार जो रिकवरी एजेंट्स होते हैं वो लोगों के साथ फ्रॉड कर लेते हैं कि फर्जी Settlement letter बना करके दे दिया, पैसे ले लिए और पता चला कि वो Settlement letter बैंक की तरफ से नहीं आया था, यानी कि जो कस्टमर ने पैसे पे किए वो पैसा उसके लोन या फिर credit card के ड्यू में एडजस्ट हो गया और जो बचा हुआ अमाउंट होता है वो फिर भी कस्टमर के ऊपर बकाया रहता ही रहता है। तो इसको लेकर के हमारे कुछ व्यूवर्स ने पूछा है कि किस तरह से हम Settlement letter को पता करेंगे कि ये असली है या फर्जी है। तो देखिए, असली और फर्जी का पता लगाने का बहुत सारे ऑप्शंस हैं। इनमें से दो तीन ऑप्शंस जो खास हैं उसके बारे में मैं अभी बता देता हूं। नंबर वन, जब भी कोई बैंक या NBFC company settlement letter issue करती है तो वो लेटर हेड पर इशू करती है। तो आप चेक करें कि आपको जो Settlement letter मिला है वो लेटर हेड पे है या नहीं। लेटर हेड के मतलब कि एक वैसा पेपर जिसके लेफ्ट या राइट साइड में बैंक या एनबीएफसी कंपनी का लोगो होगा, इसके साथ साथ बैंक का या एनबीएफसी कंपनी का हेड ऑफिस का एड्रेस या फिर ब्रांच का कंप्लीट एड्रेस होगा, इसके साथ साथ उस ब्रांच का कॉन्टैक्ट नंबर भी होगा। तो इसे आप सही से जांच कर लें। तरीका नंबर दो ये है कि उस लेटर हेड पर आपके लोन का जो सेटलमेंट अमाउंट है जितना पर आप एग्री हुए हैं वो मेंशन होगा, आपका अकाउंट नंबर या फिर credit card नंबर मेंशन होगा, इसके साथ साथ आपका कंप्लीट एड्रेस मेंशन होगा और जिस टर्म्स एंड कंडीशन के साथ आप सेटलमेंट करने के लिए एग्री हुए हैं, जैसे मान लीजिए कि आप तीन ईएमआई में सेटलमेंट करने के लिए एग्री हुए हैं तो उसमें सारा ईएमआई का भी डिटेल लिखा होगा कि पहला ईएमआई आप कौन सी डेट को देंगे, कितना देंगे, दूसरा ईएमआई कौन सी डेट को देंगे और कितना देंगे। तो ये सारी डिटेल आपको उस Settlement letter में लिखा होगा। तो ये सारी चीजों को आप जांच कर लें। ऑप्शन नंबर तीन होता है कि आपको जो Settlement letter आएगा वो बैंक के एनबीएफसी कंपनी के ऑफिशियल ईमेल आईडी से होगा। ऑफिशियल ईमेल आईडी का मतलब यह हुआ कि अगर एचडीएफसी कंपनी आपको Settlement letter भेज रही है तो उसका जो ईमेल आईडी होगा वो लास्ट में at the rate H D F C dot com होगा। अगर धानी लोन वाले आपको Settlement letter भेज रही है तो फिर at the rate Dhani dot com होगा। अगर एक्सिस बैंक आपको Settlement letter भेज रही है तो उसके ईमेल आईडी के लास्ट में at the rate Axis bank dot com होगा। तो इस तरह से आप पहचान करें कि ऑफिशियल ईमेल आईडी से आपके पास Settlement letter आया है कि नहीं। अगर आपके पास ऑफिशियल ईमेल आईडी से Settlement letter नहीं आया है जैसे कि जीमेल आईडी से आ गया हो, याहू आईडी से आपको भेज दिया गया हो, रेडिफ ईमेल से भेज दिया गया हो, तो आप उस लेटर को बिल्कुल भी एक्सेप्ट ना करें। और जिस बंदे से आपने बात करके सेटलमेंट किया था उसको कॉल करके कहें कि हमें आप अपने ऑफिशियल ईमेल आईडी से Settlement letter भिजवाइए। यहां तक कि आपके व्हाट्सएप पर भी Settlement letter भेजा जाए तो आप उसे भी एक्सेप्ट ना करें, क्योंकि ऑफिशियल कम्युनिकेशन में व्हाट्सएप कम्युनिकेशन बिल्कुल भी नहीं आता। पर्सनल ईमेल आईडी जैसे जीमेल, याहू या रेडिफ मेल से भेजा गया लेटर वो भी पर्सनल कम्युनिकेशन में आता है। तो Settlement letter एक्सेप्ट सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल ईमेल आईडी से आने के बाद ही करें। तो बस यही सारे ऑप्शंस हैं जिसे आप ध्यान में रखते हुए Settlement letter की पहचान आसानी से कर सकते हैं कि ये असली है ये फर्जी है। असली है तो आप पेमेंट प्रोसेस करें और नकली है तो इग्नोर करें और ऑफिशियल ईमेल आईडी से लेटर को भेजने को कहें। तो बस यही सारे पॉइंट्स हैं जिसे आपको ध्यान में रखने हैं। ध्यान में रखेंगे तो आपके साथ गलत नहीं होगा और अगर ध्यान में नहीं रखेंगे तो हो सकता है कि आपके साथ फ्रॉड हो जाए। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।